ऄलो दुस्तो नमस्कार आप सभी का हर देक स्वागत है दिर्दूनिश्टीटीफॉइंट पे और मैं हूँ दूस्तो मोही सिंग रावत तो यहां। यह corn string brought to you कि अधिवें यह जो ग्लास है यह dokTOR अजेरावसर की बुक क्लास देखें दोस्तो अजय रावा सर के बुक कुछ को हम detail discuss के साथ complete कराएंगे और जैसे ही यहांपे डॉक्टर अजय रावा सर के बुक कम्प्लीट होती है उसके बाद हम दूसरी किताब यस्वन सिंग कठोज की वो हम आपको कराना सुरू कर देंगे तो अभी फिलाल अजेर आवसर की बुक को कम्प्लीट कराते हैं पार्ट फाइब है दोस्तों और यहां पे जो डिसकस करने वाले हैं वो हम गार्डनर से लेकर रेम जेतर डिसकस करने वाले हैं यानि पेज नंबर की बात करें तो 1930 से आगे आज डिसकस करेंगे तो दीगे दोस्तों यहां पर बता दें कि पहले चार पार्ट में हमने आपको कराए हैं और चार पार्ट के माधियम से हमने आपको जो उतराखण का प्रागयसी शि फिर उसके detail वैक्षे के मादेम से discuss करते हुए complete करते चलेंगे और बहुत जल्दी हम इसे क्या कर देंगे complete कर देंगे तो शुरुआत करते हैं पहले question से और इसका answer दीजे जरा कि question है कि E Gardner कुमाव का commissioner कब बना तो इसका answer दीजे दोस्तों और काफी important प्रशन है काफी deep और काफी जो नजदीक है वहाँ पे यह आमने option रखे हैं तो option के अनुसार बताइए कि E Gardner कुमाव का commissioner है वो कब बना था तो option है 3 मई 1815, 1 मई 1815, 21 मई 1815 और 3 मार्च 1815 तो इसका सही answer क्या होगा तो देखे दोस्तों इसके सही answer के बात करें और आप सभी इसका सह answer देंगे और वह जो answer है option नमबर A यानि 3 मई 1815 तो जो gardener था वो commissioner जो बना वो 3 मई 1815 को बना जो लोड मोरा है उसके द्वारा gardener को appoint किया गया था अब यहाँ पे देखे दोस्तों gardener के बात करते हैं वैसे ज़्यादा fact नहीं है पर्थम भू बनवस gardener द्वारा 815 में कराया गया था और यहीं पर दूसरा important fact दोस्तों यहाँ पर यह है 27 अप्रेल 815 27 अप्रेल 815 को gardener और बमसा के मध्य संधी हुई ठीक है पर जब यह संधी हुई तो उस संधी के बाद जो बमसा थे और जो चामू भंडारी वगेरा और सेनिक थे गोर्खा सेनिक वो गरवाल चोड़दर कुमाव चोड़कर कहां जाने लगे नेपाल जाने लगे फिर यहाँ पर कुछ दिनों बाद कुछ समय बाद कुछ महिनों बाद एक संधी होती है सगोली की संधी जो काफी important है और यह जो संधी है दोस्तों काफी important है तो देखे सगोली संधी से भी कुछ प्रशन बनते हो यहाँ पर देखे कि कर्णल ब्रेटसा और गजरास मिसर के मध्या यहाँ पर यह संधी हुई थी सगोली की संधी 2 दिसमबर 1815 को सगोली आपको कहां पर मिलेगा बिहार में मिलेगा और इस संधी को उस समय स्युकार नहीं किया गया संधी तो हो गई लेकि स्युकार नहीं किया गया फिर आंतेता जो इसे स्युकार किया गया यह 4 मार्च 1816 को किया गया और बाद में 1823 में संगोली की संधी को सतत सांती विकास और मैत्रिफून के रूप में इसे इस्तापित किया गया तो यहां तक दोस्तों यह था और सगोली संदी हमने आपको यह इसलिए करवाई क्योंकि गार्डनर जब सगोली की संदी हो ली थी तब गार्डनर को एक बिटिस परतिनिधी को रूप में और नेपाल जो काठ मांडू है वहाँ पर भेजा गया बिटिस परतिनिधी को रूप में तो नेपाल में पर्थम जो बिटिस परतिनिधी था वो यही था और काफी इंपोर्टन है अब दूस्तों यहाँ पर एक प्रश्न है जो थोड़ा विवादित है और इसे भी यहाँ पर डिस्कस कराना भहुत जुरूरी है तो देखे एक प्रश्न यहाँ पर बनता है कि 1815 में सिनगर से अलमुडा के बीच में जो डाक व्योस्ता शुरू हुई थी वो किसके काल में हुई थी तो देखे किसके काल में अगर आपको पूछी जाए तब आपका अंसर होगा गार्णर अगर किसने की तब यह प्रश्न विवादित हो जाएगा अब क्यूं होगा देखे अप्रेल 1816 तक यह कमिश्नर बना रहा तो जब यह 816 कमिश्नर बना रहा और डाक व्योस्ता की सुरूआत 815 में हुई तो इसका मतलब वह किस कमिश्नर के काल में हुई वह ई-गार्णर के काल में हुई लेकिन यह ज़रूरी तो नहीं कि वह ई-गार्णर ने करवाया हो ऐसा भी हो सकता है कि ए-गार्णर के काल में ट्रेल द्वारा यह करवाया गया है तो देखे दोस्तों यह प्रशन विवादी थे और किसी भी बुक में इसका एकजेट और सही अंसर नहीं बताया गया है तो option के अनुसार ये प्रश्ण होगा option में अगर trail आये तो trail होगा gardener आये तो gardener होगा और option के ही अनुसार आपको इस प्रश्ण को करना है तो पहला question तो यह हो गया अब है question number 2 कि बिटिस गड़वाल जन्पत का गधन किस वर्श किया गया तो इसका सही अनसर क्या होगा तो इसका सही अनसर है दोस्तो 1849 और 1849 में बिटिस गड़वाल जन्पत का अलग से गधन किया गया अब देखें दोस्तों अगर ऐसा प्रश्ण अलग से बनता है तब 1840 आता है और यही पर ऐसा प्रश्ण पूछा जाता है कि सिरिनगर से पोड़ी जो राज़ानी इस्तानंत्रित हुई थी वो कब हुई थी तो वे 1840 में हुई थी और यही पर 1891 के बात करें तो नेंता जन्पत का गठनवा था तो यहां तक तक तो यह हो गया अब है क्वेशन नंबर 3 और इसकांसर दीजिए कि वह कमिशनर कौन था जिस पर इसाई होकर हिंदू होने का आरोप लगा तो इसकांसर दीजिए और देखे दोस्तो यह प्रशन यूके सेसी ने आपको अभी लेटर्स एक्जाम में पूचा है तो यहां पर देखे दोस्तो जो यह वाला पार्ट है ना बिटिस कमिशनर वाला यहां से मैक्सिमम प्रश्ण बनते हैं तो सबसे इंपोर्टेंट क्लास है आज की तो बताई जरा इसकांसर क्या होगा कि वह कमिशनर था जिस पर इसाई होकर हिंदू होने का आरोप लगा हैंडरी रेमजे, ट्रेल, लुंसी गटन या फिर बैटन तो इसका सही अंसर क्या होगा तो बताईए इसका सही अंसर क्या होगा तो इसके सही अंसर के बात करें दोस्तो तो ट्रेल इसका बिल्कु सही है अभी ट्रेयल के बारे में डीटेल के साथ रिसकस करेंगे दूसरा कोशन है और इस कंसर दीजे जरा यानी चोथा कोशन है कि सरकारी खजाने पर सुरक्षित नियंतरन के लिए किस वर्ट से डबल लोग व्योस्ता के सुरुवात की गई यानी जो सरकारी खजाना होगा वे तो इसका सही अंसर क्या होगा तो इसका सही अंसर बताइए दोस्तो तो देखिए इसका सही अंसर 824 है और यह बिल्कुल सही है अब हम बात करते हैं दोस्तो यहां पे बिल्यम ट्रेल के बारे में तो देखें ट्रेल से क्या क्या प्रशन बनेंगे और इन सभी प्रशनों को द गाडनर को कमिशनर बना था असिस्टन के रूप में और 13 अप्राइल इस ने Dafüraya को यहесь लिए क्कमिशनर från 59 प्रश्वन प्रस्वानू व ces तो सबसे पहले है कि 8 guides 178 यह उत्राहथ mush जो dec we वो इसी ने की थी, तो अठासो सुला में संपुन उत्राखन में डाग व्योस्ता के शुरुवात ट्रेल द्वारा की गई थी, जब कि हमने देखाता कि अठासो पंदरा में पहले से ही जो डाग व्योस्ता के शुरुवात अलमोडा सिनगर के बीच में हो गई, जो कि जन भी करवाए था, तो देखे, अठासो सुला में दो महत्वपुन कार्य, अलमोडा जेल और कहां पे डाग व्योस्ता की सुरुवात, सारी उत्राखन में, अठासो निस में नो पटवारी पदो का सिर्जन, और फिर यहां पे देखे जो अठासो एक्की से तब यहां पर चार में तो फ्याग दी होगे, फिर आगे बात करें, अठासो बाइस में, तो कुली बेगार है तू खचर सेना की व्योस्ता इसने की, और फिर दोस्तो यहां पर जो इंपोर्टेंट फैक तो आपको ध्यान रखना है, अठासो चोबिस में डबल लोग व्योस्ता की सुरू इसमें अल्मोरा में नेटिव डॉक्टर की ब्योस्ता इसी ने की थी तो अल्मोरा में नेटिव डॉक्टर की ब्योस्ता इसी के काल में हुई थी और फिर यहाँ पे आप देखोगे कि तीर्थ यात्रा मार्ग का निर्माण में इसने विसे सुची रखी थी तो देखें दोस्तों कितना important प्रशन है तीर्थ यात्रा मार्ग का निर्माण में विसेश उची इसने रखी थी वो इसी ने रखी थी और इसी कारण जब विसेश उची इसने रखी थी तो इसी कारण इसे इसाई होकर हिंदु होने का इस पर आरोप लगदा है तो very important प्रशन है और यह प्रशन दोस्तों UKCC नी आपको अभी latest exam में पूछे हैं तो बहुत important प्रशन है फिर देखें यहाँ पे ना वकील ना दलील ना अपील इसका कारेकाल किसको कहा जाता है बिल्यम ट्रेल के कारेकाल को कहा जाता है वनों का सरवपर्थम विसेज ध्यान देने वाले कमिशनर कोन था यही था अठासोचबिस में इसने वनों के लिए विसेज कदम उठाए थे तो यह प्रशन भी UKCC ने पूछा है देखें दोस्तों यहाँ पे आपको जितने दिखाए दे रहे ना नववकील दलीर वाला यह प्रशन भी पूछा है वनों पर सरवपर्थम विसेज ध्यान देने वाला यह प्रशन भी UKCC ने पूछा है तीरत यात्रा मार्पन विसेज निर्माण रूची जो यह प्रशन है यह भी UKCC ने पूछा है तो मैक्सिमम प्रशन यूच सबसे इंपोर्टेंट है ट्रेल तो देखे यहां तक टी हो गया और एक लाष्ट यहां पर दोस्तों धाया रख लेना वैसे तो बहुत सारे भूमी बंदबस करवाए थे उन्हें हम अलग से लाएंगे बंदबस के क्लास में लेकिन यहां पर देखें कि 823 का जो 80 साला का भू बंदबस इसी के काल में आय था और यह प्रस्ण भी युके सचीनिया आपको पूछा था तो वरी इंपोर्टेंट है पंचे साला यह भूमी बंदबस था यानि पांस साल के लिए था अब बात करते हैं अगली कुशन पे और इसकांसर दीजिए ट्रेल के सेवान दिसंबर को इसके बाद अस्थाई रूप से कौन कमिशनर जाता है पहला कमिशनर के बात करहा है अगर आप आप देखोगे दोस्तों कि देखेंगे पहला कमिशनर था यह गार्दर पहला कमिशनर कोन है यह गार्णर तीन मई अठासो पंदा से इसका कारेकाल शुरू था और अप्रेल 860 तक इसने कारेकाल रहा था फिर ट्रेल बनाए गया दूसरे नमबर पर और इसका कारेकल अप्रेल 860 से लेकर 1 दिसंबर 835 था ठीक है फिर गोबान बना 836 म अगर आप मोजले इसमित को जोड़ दोगे नहीं तो 500 हो जाएगा ना तो आयूंग ने जब लूंसी गटन माना इसका मतलब जो मोजले इसमित है इसे कमिशनर के रूप में नहीं गिना जाएगा क्योंकि ये अस्ताही रूप से था तो पीसरा कमिशनर गोवन था हना 836 से ले गर 884 तक और यह प्रस्ण में दोस्तों यूके ससी ने आपको अभी लेटर्स पूछा था जो अभी यहां पर हुआता करिक साइक वाला एकजाम वहां पर पूछा था कि रेमजे का कारेकाल कब से शुरू होता है तो 856 में यानि रेमजे कब कमिशनर बनाता 856 में बनाता सि कैसर नमर path यह हूच है अब है दोस्तों कोश्ण नमर चेह और इसका अंसर दीजिए जरा कि वह कमिशनर जिसे उसकी अयोगिता के कारण पद से रहता दिया गया था अब वहाय हुआ no से हटा दिया गया तो वह कमिशनर कौन था यह आपको बताना है तो बताए दोस्तों वह कमिशनर कौन था जरा बताए इसका अंसर क्या होगा तो गोबान था येरसन था बैटन था या फिर लुनसी गटन था तो बताए दोस्तों इसका सही अंसर क्या होगा तो इसका जो सही अ से कि निम्न में से कौन सा कार्या गोबान के कार्यकाल में नहीं हुआ था तो इस कांसर दीजे दोस्तों जड़ा कि मतलब सभी कार्य गोबान ने किये थे हना तो बताईए कौन सा कार्या गोवान के कार्यकाल में नहीं हुआ था अलमोडा थाना की स्थापना दास पर्था बाल पर्था महिला विक्रे पर्था इन सभी पर रोग इसके लाओ बात करें यहाँ पर गोला दीप जो यहाँ पर डन ब्योस्ता होती थी गोर खाव कालिन उसे यहाँ पर समाप्त करना और पोड़ी जन्पत की स्थापना तो बताई इसमें से कौन सा सही होगा वैसे आप समझ चुके होंगे इसका सभी राइट अंसर क्या है तो फिर पर बताई दोस्तो इसका सही अंसर क्या होगा यहां पर यह नहीं हुआ था नहीं तो बिटेश गरवाल भी नहीं बना था एक जंपद उस टाइम पे अनपको या नहीं हुआ था तो गवंग के कारेकाल में यह नहीं हुआ था बाकी यह सब्सक्राइब कारेकाल में घॉला दीवड़ंगि लिष्ट इस पारिशन सिरुवात गोवान के काल में हुई थी गोला दीप डंट ब्यूसता होती थी जो गोर्खा कालिन वगेरा थी उसे इसने समाथ करवाय था दास पर्था का जो समाथ इसे के काल में हुआ था तो इन फेक्ट को देखना दोस्तों काफी इंपोर्टेंड है और 836 में ही यह जो पर्था थी द का इन अधर दिचेगरा कि निंतान नगरी करन का काया किस कमिस्टर के कारेकाल से सुरू किया गया हैं यह पर बैटन से तो इसका साइएंसर यह होगा और फोट करे नों है और इसका चाहिए जरा कि गोंती नदी बागश्वर में पुल का निरमाण किस वर्क रवाए गया थ तो बताएं दोस्तो किस वर्ष कराया गया था और किस वे करवाया था यह भी आपको बताना है तो इसका सही अंसर क्या होगा तो देखें पहले कोशन की बात करें यानि आठवे कोशन की हुआ था और यह फैक्ट भी दोस्तों आपको ध्यान रखना है तो यहां तकी हो गया अब जड़ा यहां पर देखिए देखे अब बात करते हैं लुटिक अपर बात करें दोस्तों तो यहां पर यह मद शूचना कि लेकर अक्टूबर 1848 तक इसका कारेकाल था तीस नौबर 1838 से लेकर अक्टूबर 1848 तक इसका कारेकाल था और सबसे अपनी मिर्तुप परेंद यानी मिर्तु होते होते तक जो कमाओ का कमिशनर था उस पतवर था तो यह लुद्सी गटन था तीस नौबर 1838 से लेकर अक्टूबर 1848 तक इसका कारेकाल था और फेक्ट यह देखिए आपके कि नैनिताल नगरी करन का कारेकाल इसी के काल से और फिर यहाँ पर देखिए जो काफ इंपोर्टन है कि गौमती नदी में बागिशर पुल का निर्मान 1848 में 1848 में अलवोडा में डिस्पेंसरी कमेटी का अगटन जो उषिदाले वगएरा होते है न उसकी कमेटी का अगटन क्या था अठारा सो अर्टालिस में और यहाँ में करवाई थी मैं 1842 में तो बहर इंपोर्टन फेक्ट है और एक और फेक्ट दोस्तों जो आपको ध्यान रखना है कि 12 अप्रेल 1845 में नेनितान नगरपालिका का जो पर्थम बाइलोज है इसका अनुमोधन किया था तो सिंपल पूछा जाएगा प्रशन नेनितान 1845 अप्रेल 12 को किया गया तो बहर इंपोर्टन फेक्ट है और एक चीज़ दोस्तों यहाँ पर देखे और जो प्रशन आपको UKCC ने आपको डीप लेवल का पूछा था और वह प्रशन दोस्तों यहाँ पर यह था कि 1849 में लावरीस फंड जो यहाँ पर था लावरीस फंड आपको अजे रावा सर की बुख से नहीं रखाए यह बालू है दोस्तों हमने कहां से रखाए यह रखाए हमने जो आरेस टोलियाजी की बुखे वहां से यह फेक्ट हमने रखाए और बहुत ही इंपोर्टन है तो यहाँ पर दोस्तों हमारी कोशिश रहती है कि जो इंपोर यावरिस फंड के मादम से सिन अगर में इसकोल की स्थाफना हडलसन के साहता सी की गई थी तो लुंसी गटन से आपको इतने फाइंट याद करने हैं तो यहाद तक ही हो गया अब देखें यापर कोशन नमर 10 है और कोशन नमर 11 अलमोरा कमिशनरी को नहीं निताल में निताल में परवर्थित किया गया तो बताये pretend और neighbor 8251 September 848 या फ интересно च्या है और अगर आप दोस्तो इसका सही अंसर क्या है और बहुत ही बड़ी बड़ या बात है तो इसका सही एंसर क्या तो ध्यान रगना अक्टबर अजे राव सर की वुक्ता ये फ्रस्ट है अब है कोशें नमर 11 और इसका दीजे ज़रा कि सीनगर में बना जो पर्थम संस्पेसन पूल है ये पूल रूप से कब बनकर त्यार हुआ अब पूल रूप से पूचा है कि कब बनकर त्यार हुआ और कहा पर दोस्तों आप यह भी बताए कि यह फूल किसके द्वारा बनवाए गया था तो हना तो बताएं दूस्तों यह किसके द्वारा बना गया था और पूलल रूप pushes का सथी अंसर तो बताई जुगा का सही अंसर जोंगा ऑगा तो यह मिलेगा आपको 883 और यह सही है जभ यह है पुल बना था तो यह बनाए था इस टेची ने किसे बनाए था इस टेची द्वारा इस पुल का निरमान कराने में बिशेष्च हो योग-दान था और बात करें इसके बनाने का जो कुल खर्चा आये था वो 17,08 रुपे आये था यानि 17,08 रुपे यानि लगबा 17,000 रुपे का इस पर क्या आये था खर्चा आये था इस पुल के निर्मान करने में तो बहुत important प्रशन दोस्तो इसे जरूर नो down करना अब यहां पर देखते हैं देखें यह जो कारेकाल था जो हेलोट बेसन राण को बित्सक्लाकार का जाता है कोँकर परसासणिक सुधार इसने बहुत ज जाधा के बहुत अनुपपफ था इसे लुस के कारकार का से था तो इसे बहुत **** Jupiter बिटिस कमिशनी का जो सौन काल है वो इसी के काल को कहता है फिर देखे कि बेटन के काल में ही इसकी कमिशनर यानि असिस्टेंट जो सीनर कमिशनर थे इसके अंदर अंतरगत वह थे एक था कमिशनर था इस्टेची और जो है नी रेम जा था वह भी इसका अंतरगत था यानि य यहां पर दर एक फैक्ट ध्यान रखना इस्टेची से और वह यह है कि इस्टेची को नौत प्रोविशन्स का जो लेटनर गवर्नर है वह न्यूट किया गया था और इसकी अलावत दोस्तों यह बाद में जो गवर्नर जन्रल है उसकी काउंसिल में भी यह सेलेक्ट हुआ था उसकी काउंसिल में भी यह वर्ति था तो इस्टेची बहुत इंपोर्टेंट वर्ति है और फिर यहां पर कुछ और फैक्ट देखे कि सब्तमबर अठासो पचास में बमूरी अल्मोडा मार्ग का निर्मान में जो सर्वेक्शन का कारवा था वह हैलिट बेटन के कारव में ह हो था यह भी काफी बहुत है और फिर आगे देखे कि अल्मोडा कमिशनरी से नेनिताल कब टासपर होई थी अक्टूबर अठासो पच्पर में होई थी तो इसका मतलब यह किस के टासपर में हो था किसके काल में हो था हैलिट बेटन के काल में हो था लेकिन जब हैलिट तो इसके राव यहां पर देखे कि 840 में जो आठवा भू बंदबस था जिसे 20 साला बंदबस भी कहते हैं 20 साला वाला बंदबस जिसे खसरा या सर्वक्षन पर अधारत था वो इसी के इसी ने करवाय था यानि उसमें कमिशनर नहीं था उससे पहले भी इसने ये बंदबस कर दिया था यानि इसे कमिशनर यानि जो लेंड सेटलमेंट है उसका इसे अर्थिक्ति कारेबार सोंपा गया था तो बहुत इंपोर्टेंट वेक्ति है दोस्तों यहां पर यह और एक चीज़ ध्यान रख लेना कि इसने जो डाक बंगले है उस पर विश्यान दिया था और ध पूछा जा सकता है 850 आपने यह फेक्ट देख लिया है हना तो यहां तक तो दोस्तों यहां पर इन फेक्टों को आपको इतना ही याद करना है और यही आपको पूछे जाएंगे अब बात करतें अगले कुशन के कुशन नमर 12 है कि नेर्मताल को इसकुली शिक्षा के चाहिए अगर अभी तक आपको याद नहीं है नेर्टाल को इसकुली शिक्षा के बिक्षित करने का स्रेक किसे जाता है और यह जो जाता है दोस्तों यह जाता है हैंडी रेमजे को हैंडी रेमजे के बार में भी देखते हैं तरहाई इंप्रूमेंट फंड की स्टापना कि की गई और यह प्रशन भी यूके ससी ने आपको पूछा था तो इसका अंसर क्या होगा तो जहां दोस्तों अगर इसका अंसर के बात करें तो अठाइन सिस्टी नाइन अजे रेमजे ने इसका किया था जो मिस्प्रिंट है आप इससे सुधार जरूर कर लेना क्यूंकि जो सेर्वुड कोलेज की जो इस्तापना हुई थी वो 1869 में यानी 1869 में हुई थी तो ठीक है यहां तक हो गया है अब जरा यहां पर दोस्तों बात कर लेते हैं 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 देखे प्रस्न देखे कारेकाल है 856 से लेकर 814 तक दलहोजी का ये चचेरा भाई था मूल ता ये स्कोिय रेड का निवासिय था इसकोर्ट लेंड जो यू कए है वहां का ये निवासि था फिर आगे देखे कि देखे उस समय कमिशंट नहीं था लेकिन 804 में इसने अलवोडा में कुछ आस्रम की स्थाफना कर दी थी तो very important fact है कमिशनर ना होते भी क्योंकि वो assistant उस समय था assistant senior commissioner था उस समय और उस समय उसने 844 में कुछ आस्रम की स्थाफना अलवोडा में की थी यह भी very important fact है यानि कुछ आस्रम जो कुछ रिवेक्टि होते थे उनके पड़ते इसने बहुत दया दिखाई थी तो यहां तक ही हो गया फिर देखे कि 857 के परचाथ नेनिताल को इसको लिशिक्षा के रूप में विकास करने का जो सिरे जाता है वो हैंडी रेमजोई को जाता है और दोस्तो यह प्रचन भी UKCCC ने आपको पूछा है तो देखे दोस्तो maximum प्रचन बोलना होना दोस्तो 99% जो प्रचन है UKCCC आपको पूछ चुका है तो सारे important प्रचन है इन्हें आप जरू याद कीजे फिर देखे यहाँ पे तरह improvement fan अभी बात की थी 883 में की थी फिर देखे 888 में पर्थम जो Methodist Church है उसकी स्तापना नेनी ताल में की गई थी कहाँ पर की गई थी नेनी ताल में तो नेनी ताल में पर्थम Methodist Church की स्तापना की गई थी पादरी बिल्यम बटलर के द्वारा की गई थी और अब यहाँ पर देखे कि 1867 में नेनी ताल में कोई छोटा सा भुस्कलन आया था ना अब जब यह बुस्कलन आया तो हैंडी रेम जे काफी यहाँ पर क्या होगे सतर को गया और सतर को होने के बाद इसने 1867 में हिलसाइड सेप्टी कमेटी का गठन कर दिया या इस्ताफन कर दी ठीक है तो काफी इंपोर्टेंट है और फिर यहाँ पर देखे के नेन्ताल में भयंकर भुस्कलन आया था आप देखें दोस्तों जब यहाँ पर नेंथाल भेंखर भुषकलन आयठा तो नेंथाल में जो मंदीर है वह भी काफी जो यहाँ पर भी शल स्कुलत हुआ था तो इस भुषकलन में उसका क्या हुआ था धस्त हो गया था है तो बालड़ में उसे दभारा से annih republican करा गया था प ठीर यहां पर देखिये कुछ इसकूल हो रहे है कि 1869 में सेरवर्ड कोलेग की स्थाफना 1869 में ओल सैंड्स इसकूल की स्थाफना 1870 में इस्टैनले इसकूल की इसकूल की स्थाफना और सेंड marriage कौन्नमेंट इसकूल की साफना श Ó하다फर में तो इन चारो इसकुल की इस्तापना ध्यान रखना और दोस्तोर जो हमने आपको जो क्लास दी थी जो हमने आपको जो canada वाली शीरिस क्लास दी ती वहाँ पर भी हमने आपको具 बीटेर्स से कुछ पुराने जो बिटेस कालिंगी स्धी उनकी स्थापना वर्स करवाए थी लगबग 6-7 important school थे पुराने school उनकी स्थापना करवाई थी तो उन्हें और इन school को जरूर याद करना आने वाले एक्जाम में एक number दिला कर जाएगा अब है आपर कोश्यराबर 15 और इसकांसर डीजे जरा कि पर्थम बेग्यानिक धंग से कराए गया भू बंदबस कोन था तो देखे दोस्तों ये लाश कोशन आज का और इसका अंसर दीजे जरा कि पर्थम बेग्यानिक धंग से कराए गया भू बंदबस कोन था सातवा था नवा था पांचवा था या फिर दसवा था तो पताई जरह इसका क्या था तो इसका सही अंसर क्या होगा तो जी हां दोस्तों इसका सही अंसर आपको मिलेगा वो मिलेगा नववा भूबनवस और नववा भूबनवस के बात करें दोस्तों तो यह बिकेड का भूबनवस था बिकेड का भूबनवस नववा भूबनवस जो 1863-64 में बना था हना और यहीं पर दोस्तों अगर इस भूबंदवस्त के बात करें तो यहां पर यह ध्यान रगना कि पहला यह क्या था कि यह एक बेग्यानी पद्रती पर बना गया भूबंदवस्ता इसमें पांच भागों में विभाजित किया गया भूमी को तलाओ और इनके बारे में दोस्तों आप यहां पर इसे पढ़े लेना हाँ पर दोस्तों आज के लेक्टर में इतना ही तक है और अब हम आपको मिलेंगे अगली क्लास में यानि सोंबार को मिलेंगे दोस्तों और सोंबार को हम इन क्लासे के साथ आपको मिलने वाले हैं तो लखने से पहले दोस्तों जो इसका डाटा त्यार किया जाता है उसी में कम से कम दो से तीन घंटे का समय लगता है और इतना जादा समय लगने के बाद भी हमने यह सोचा है कि हम आपके लिए चार क्लासेस कंटिन्यू करेंगे सोंबार से बस दोस्तों आपका प्यार हमें चाहिए आपका सपोर्ट हमें चाहिए और बढ़ चरकर जितना ज्यादा सपोर्ट आपकर सचते हमें वह हमें आपका चाहिए और दोस्तों हमारी पूरी कोशिश रहेगे कि आपका सेलेक्शन इस तो मिलते हैं दोस्तों आपको नई वीडियो में जय हिन दोस्तों जय उत्राखन जय देभूमी